जिहाल मिस्की मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियाँ, किताब हिजरान अदारम ए जहाँ न लेहू काहे लगाए छतियाँ। जी हाँ दोस्तों, ये पंक्तियाँ हैं मशहूर तूती हिंद अमीर खुसरो जी की। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों अमीर खुसरो के जीवन परिचय और उनकी हिंदी के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के लेक्चर की। अमीर खुसरो का जन्म दोस्तों बारह सौ तिरपन ईस्वी में और इनकी मृत्यु मानी जाती है कब हुई है? इनकी मृत्यु हुई है तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में। तो अब हम थोड़ा सा अमीर खुसरो के जीवन परिचय के बारे में जान लेते हैं दोस्तों कि अमीर खुसरो का व्यक्तित्व या उनका जीवन किस तरीके का रहा है। कई बार परीक्षा में इनके जो जीवन वृत्त है इनका, वहाँ से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि इनका वास्तविक नाम क्या था, इनके गुरु का नाम क्या था, ठीक है। तो थोड़ा सा हम इनके जीवन पर प्रकाश डालेंगे दोस्तों कि कौन थे अमीर खुसरो। चलिए मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। खुसरो एक ऐसी प्रतिभाशाली हस्ती थे जो एक तरफ बादशाहों के कसीदे लिखते तो दूसरी तरफ अपनी ज़मीनी शीरी बयानी से आवाम का दिल भी मोह लेते थे। वे हर शख्स और हर चीज़ से मोहब्बत करते थे। उन्हें सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी हिंदुस्तान से, जिसकी तारीफ करते हुए उनकी ज़बान कभी नहीं थकती। वे हिंदुस्तान को दुनिया की जन्नत कहा करते थे, इसलिए उनकी हिंदवी की ये पंक्तियां अमर हो गईं। च मन तूतिये हिंदुम अर रास्त पुरसी, जे मन हिंदुई पुरुष ता नाज गोयम। जी दोस्तों, इनके कहने का मतलब ये था कि मैं हिंदुस्तान की तो, तूती हूँ, अर्थात मैं हिंदुस्तान का क्या हूँ, तोता हूँ। अगर तुम सच में ही मुझसे कुछ पूछना चाहते हो, अरे राष्ट्र पुरुषी, इसके कहने का अभिप्राय है कि अगर तुम मुझसे कुछ पूछना चाहते हो, जे मन हिंदुई पुरुष, ठीक है, तो अगर तुम हिंदू हिंदी में पूछोगे, जिससे कि हिंदी में पूछो, मतलब वो ये कह रहे हैं कि तो तुम मुझसे कुछ हिंदी में पूछो जिससे कि क्या हो सके, मैं तुम्हें कुछ अद्भुत बातें बता सकूं। नाज गोयम का मतलब है अद्भुत चीज़ें, है ना, ऐसी गौरवान्वित महसूस करने वाली चीज़ें मैं आपको बता सकता हूं अगर तुम मुझे हिंदी में पूछो। देखिए, तो यहाँ से इनका जो हिंदी प्रेम है दोस्तों वो स्पष्ट झलकता है। क्यों? क्योंकि ये हिंदी के साथ साथ फारसी में भी लिखते थे और उस वक्त जो शासक थे दोस्तों वो कौन थे? जो मुस्लिम शासक थे उस दौरान, ठीक है ना। तो बावजूद उसके ये क्या करते थे कि हिंदी को क्या देते थे, तवज्जो देते थे। तो यहीं से पता चलता है कि ये हिंदी और हिंदुस्तान से कितना प्रेम करते थे। क्लियर है दोस्तों? आगे देखिए, इनका जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में एटा ज़िले के कस्बा पटियाली में अमीर सैफुद्दीन महमूद के घर में हुआ। तो इनके पिताजी का नाम था दोस्तों अमीर सैफुद्दीन महमूद और इनका वास्तविक नाम अबुल हसन यमीनुद्दीन था। तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं या कुछ एक यमीनुद्दीन भी लिखते हैं, तो आप देख लीजिएगा किसको आप जो सही लगे। खुसरो को पढ़ने से ज़्यादा शेर कहने का शौक था। तो देखिए खुसरो क्या थे, जो मैंने कहा कि एक शायर थे ये, और गज़लें भी इन्होंने कही हैं। और सबसे पहले जो मैंने आपको इनकी दो पंक्तियाँ सुनाई थी दोस्तों, वो हिंदी और उर्दू की पहली गज़ल उसको माना जाता है। क्लियर है? तो इन्हें पढ़ने से ज़्यादा शेर कहने का शौक था और उनकी शायरी से प्रभावित होकर बलबन ने उन्हें अपने दरबारियों में शामिल किया था। तो बलबन जो दिल्ली का शासक था उस वक्त, उसने क्या किया कि इनको क्या किया, अपने दरबारियों में शामिल किया और बलबन समेत ग्यारह शासकों की हुकूमत खुसरो ने देखी। और तब से लेकर के उसके बाद जो भी ग्यारह आगे उसके वंशज हुए, ठीक है, दिल्ली के, तो वहाँ पर क्या है, उन सबको उन्होंने क्या देखा, उनको, उनकी हुकूमत को उन्होंने देखा। तो कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा शासकों का शासन किस राजकवि ने या किस कवि ने देखा था, तो वो है अमीर खुसरो जी। आगे देखिए दोस्तों कि खुसरो एक बेमिसाल शायर कहे जाते हैं। उनसे पहले हिंदी शायरी का कोई नमूना नहीं मिलता। खुसरो ने फारसी के साथ हिंदी को मिलाकर शायरी के ऐसे दिलकश नमूने पेश किए हैं जिनकी कोई मिसाल नहीं है। तो देखिए, इन्होंने हिंदी को मिलाकर फारसी के जो दिलकश नमूने, शायरी के दिलकश नमूने इन्होंने पेश किए हैं। तो फारसी और हिंदी जो अवधि है, है ना, उसका ही ये उदाहरण है जो सबसे पहले मैंने आपको सुनाया। जिहाल मिस्की मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियाँ, किताब हिजरा नदारम ऐजा नले हुकाहे लगाए छतियाँ। तो कहने का अभिप्राय यहाँ पर यह है कि जो प्रेमिका है वो ये इस तरीके से कह रही है कि तुमने मुझे नज़रअंदाज करके, तगाफुल का मतलब होता है कि नज़रें चुरा के या नज़रें फेर के, दुराए नैना बनाए बतियाँ, कि तुम बातें बनाना, मतलब एक तरीके से बहाने लगा के तुम मुझ गरीब की, मिस्की का मतलब होता है गरीब और मकुन का मतलब होता है खराब, मुझ गरीब की हालत तुमने और भी खराब कर दी है जो तुम मुझसे इस तरीके से आंखें फेर रही हो। ठीक है, किताब हिजरा न दारम ए जहां, हिजर का मतलब है जुदाई, दारम का मतलब होता है वश में, कि अब मेरे वश में ये जुदाई का जो दुख है वो नहीं सहन हो पाता। न लेहू काहे लगाए छतियां, अब मुझे छाती से क्यों नहीं लगाते। ठीक है ना। तो भावार्थ कहने का ये है कि जो ईश्वर के प्रति उनका रुझान था, जीवात्मा का परमात्मा के प्रति, तो जीवात्मा परमात्मा से कह रही है कि तुमने मुझसे नज़रें फेर ली है, अब तो मेरा मुझसे क्या है कि अब रहा नहीं जाता, मतलब ये जो जुदाई है तुमसे ये मुझसे सही नहीं जाती, इसलिए मैं अब परमात्मा के पास जाना चाहती हूँ, ये जीवात्मा कह रही है। इसके कहने का भावार्थ ये है दोस्तों। ये देखिए पहली लाइन पूरी की पूरी फारसी में, दूसरी अवधि में, तो इन दोनों भाषाओं का मिश्रण देखिए। अवधि का मतलब है कि हिंदी के कुछ एक शब्द हैं, मतलब अवधि हिंदी के अंतर्गत ही आती थी ना, तो ये है कि इन्होंने हिंदी को भी क्या तवज्जो दी है। तो हमारा जो आज का विषय यही है दोस्तों कि जो अमीर खुसरो हैं और उनका और हिंदी, इनके बीच में क्या संबंध है एक तरीके से। क्लियर है। आगे देखिए, भले ही वे दरबारी शायर थे परंतु दरबार के बाहर वह पूर्णतः अवाम के शायर थे।
देखिए दोस्तों, दरबारी शायर ये कैसे थे कि ये राजघराने में ही रहते थे, राजकवि थे, ठीक है। राजाओं को खुश करने के लिए जो हमने पहले पढ़ा था ना, तो कुछ एक साहित्यकार या उससे पहले जो कवि हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए लिख रहे थे, राज राजाओं के लिए ही लिख रहे थे, उनको प्रसन्नचित करने के लिए लिख रहे थे। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने राजाओं को खुश करने के साथ साथ इन्होंने आवाम के लिए भी लिखा। आवाम का मतलब है आम जनमानस के लिए भी लिखा। तो इसीलिए क्या कहते थे जो रामचंद्र शुक्ल जी हैं, वो कहते थे कि कबीर की अपेक्षा इनकी जो भाषा थी वो बोलचाल के बहुत ही निकट थी, मतलब आम जनमानस की भाषा थी। देखिए, आप देखते हैं कि जब हम रामचरितमानस को पढ़ते हैं तो हमें वो हिंदी सिर्फ उन लोगों को समझ आएगी जो बहुत ज़्यादा क्या है, पढ़ा लिखा है या जिसको ज्ञानी जिसको हम कह सकते हैं, उसको ही वो बात समझ आ सकती है। अगर हम उसके बाद रामचरितमानस का तुलसीदास के बाद हम बाद हम किसको पढ़ें, कबीर को देखें, तो कबीर की भाषा को कहा तो जाता है कि वो है जनमानस की, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पर कबीर की भाषा भी उन्हीं लोगों को समझ आती है जो थोड़ा सा क्या हो, शिक्षित एक तरीके का हो, वो है। लेकिन जो हमारे अमीर खुसरो जी हुए हैं, इनकी भाषा आम जनमानस की भाषा, आवाम की भाषा इसलिए थी क्योंकि ये पहेली और मुकरियाँ, और जो पहेलियों का रूप है दोस्तों वही क्या है हमारे लोक साहित्य में भी देखने को मिलता है। और बहुत सारे लोग हम अपने गांव में भी देखे होंगे पहेलियाँ गाते हुए या पहेलियाँ बुझाते हुए, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि जो नीचे से निचला तबका भी है, जो गरीब से गरीब या यूं कहें जिसकी हालत या पढ़ने लायक नहीं है, वो भी इनकी जो बानी को वो ईजिली समझ जाता था। इसलिए कहा जाता था कि इनकी जो भाषा थी वो क्या थी, वो आवाम के शायर थे, ये लोगों के लिए थे, आम जनमानस के लिए थे। कहते हैं कि शायर होने के साथ खुसरो एक बड़े संगीतज्ञ थे। देखिए, ये संगीत प्रेमी भी थे, या यूं कहें हम इनको कि अगर ये बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे तो ये बात इनके लिए बहुत ही सटीक बैठती है दोस्तों, क्योंकि इन्होंने हर क्षेत्र में देखिए अपना काम किया हुआ है, ठीक है। सितार और तबला ईजाद करने का श्रेय इनको ही जाता है। तो कई बार ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि सितार और तबला किसने ईजाद किया है, तो वो किया है दोस्तों अमीर खुसरो जी ने ही। खुसरो के गुरु निज़ामुद्दीन औलिया थे। तो ये प्रश्न भी हमेशा पूछ लिया जाता है छोटे मोटे एग्जामों में कि इनके गुरु कौन थे, तो निज़ामुद्दीन औलिया। इन्हें खुसरो से बेहद लगाव था और कहा जाता है कि जब कयामत में सवाल होगा कि निज़ामुद्दीन क्या लाया तो मैं खुसरो को पेश करूंगा, ये बात कही थी निज़ामुद्दीन औलिया ने। तो देखिए कितना लगाव था उनको कि एक दूसरे पर ये बेहद क्या थे, आसक्त बोल सकते हैं इनको कि एक दूसरे से ये बेहद प्रेम करते थे, लगाव था इनको एक दूसरे से। कहा जाता है कि ये एक दूसरे से क्या है, एक दो साल ही बड़े छोटे थे, ठीक है। तो ये क्या जा, कहा जाता है कि जब कयामत में सवाल होगा कि निज़ामुद्दीन क्या लाया तो खुसरो को मैं पेश कर दूंगा। तो खुसरो इनके प्रिय तो थे ही थे, और वो इसलिए प्रिय थे क्योंकि वो क्या थे, प्रतिभाशाली थे, है ना, उनमें हुनर था हर चीज़ को समझने का। और कहा यह जाता है कि माना यह जाता है वो एक खुश मिजाज और जिंदा दिल इंसान थे अमीर खुसरो। ठीक है ना दोस्तों। तो आगे देखिए कि गुरु की मृत्यु पर कही उनकी ये पंक्तियां बेहद प्रसिद्ध हैं। जी हाँ दोस्तों, जो ये पंक्तियां मैंने सुनाने जा रहा हूँ आपको, ये आपको दिख भी रही होंगी। ये पंक्तियां इन्होंने कहीं कहाँ कहीं कही थी जब इनके गुरु की मृत्यु हुई थी, और ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ये किसकी हैं, पहली वाली पंक्ति दे दी जाती है। ठीक है, तो देखिए ये कहते हैं कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रेन भई चहु देश। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, कि वो सफ़ेद जो कपड़ा है उनके उसके नीचे वो एक तरीके से सो गए हैं, उनकी मृत्यु हो गई है। मुख पर डारे केस, अपने उनके जो केश हैं लंबे लंबे, वो क्या है उन्होंने अपने मुख पर डाल दिए हैं। चल खुसरो घर अपने रैन भई चहुँ देश, कि कहता है कि खुसरो अब तेरे लिए भी क्या है कि इस संसार में एक तरीके से जगह नहीं है, रैन भई चहुँ देश, चारों ओर एक तरीके से क्या हो गया है, अंधेरा सा छा गया है, अब मुझे भी क्या है ईश्वरत्व की ओर ही जाना पड़ेगा। ठीक है, तो ये मृत्यु पर कहे थे कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चहुँ देश। क्लियर है दोस्तों। आगे देखिए, कहा जाता है कि गुरु की मृत्यु के पश्चात 1325 ईस्वी में खुसरो का भी देहावसान हो गया था, और जैसे ही इनके गुरु की मृत्यु हुई तो उसके कुछ ही समय बाद इनका भी देहांत हो गया था। खुसरो ऐसी हस्ती थे जिन पर सरस्वती और लक्ष्मी दोनों मेहरबान थी। देखिए दोस्तों, इससे क्या अभिप्राय है कि जो सरस्वती से अभिप्राय है कि ये बहुत ज्ञानी थे, है ना, इन्होंने शायरी, गजलें, मुकरियाँ, पहेलियाँ, दो सुखने इत्यादि इत्यादि कहे। लेकिन इसके अलावा आपने देखा होगा कि बहुत सारे हमारे ऐसे कवि हुए हैं जिनके पास सरस्वती तो थी, या यूं कहें विद्या तो थी, लेकिन उनके पास धन बहुत कम था, या यूं कहें कि वो गरीबी मुफलिसी में जिए। लेकिन जो अमीर खुसरो थे उन्होंने उनके पास क्या है, एक तरीके से लक्ष्मी भी उनके ऊपर मेहरबान थी। और बहुत सारे शासकों ने जब जो बलबन थे उनके जो बेटे हुए आगे, उन्होंने उनको काफ़ी सारा धन वगैरह वगैरह दिया जाता है। और कहा जाता है कि हाथी के वज़न के बराबर उनको कुछ आभूषण या यूँ कहें कुछ चीज़ें दी गई थी। तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है कि लक्ष्मी इन पर मेहरबान थी, लेकिन इन्होंने वो सब चीज़ें एक तरीके से क्या कर दी थी, त्याग दी थी। उन्होंने मिलीजुली हिंदुस्तानी तहजीब की संरचना में पहली ईंट का काम किया। मिलीजुली हिंदुस्तानी संरचना से क्या अभिप्राय है दोस्तों कि इन्होंने हिंदू मुस्लिम दोनों को एकजुट, मतलब ये जनमानस को एक मानते थे, ठीक है, मजहब के नाम पर ये बांटने की कोशिश नहीं कर की उन्होंने कभी भी, ठीक है। इसीलिए तो ये खुद जो है बाहर से थे, लेकिन इन्होंने हिंदुस्तान को अपनाया और हिंदुस्तान हिंदी भाषा को ही सर्व, सर्वोपरि माना। क्लियर है दोस्तों? खुसरो को हिंदी और उर्दू खेमों के लोग अपना अपना कहने में फ़ख्र महसूस करते हैं। तो उर्दू और हिंदी के जो लोग हैं वो सब ये मानते हैं कि खुसरो क्या है, वो उनके अपने हैं। तो ये था दोस्तों अमीर खुसरो के बारे में थोड़ा सा उनका जीवन परिचय कि उनका जन्म कहाँ हुआ, कौन उनके गुरु थे, क्या उनका वास्तविक नाम था। क्लियर है दोस्तों? अब हम देख लेते हैं इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं। और ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि इनकी लगभग सौ के आसपास रचनाएं बताई जाती हैं, लेकिन इनमें से प्रमुख जो है देखिए वो है खालिकबारी, पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने और गज़ल। तो यहाँ पर ये जो खालिकबारी, पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने और गज़लें हैं दोस्तों, ये है इनकी साहित्यिक रचनाएं। तो कई बार एग्जाम में इस तरीके से पूछा जाता है कि इनके जो इतिहास ग्रंथ हैं, देखिए एक है साहित्यिक ग्रंथ, दूसरे हैं इतिहास ग्रंथ। तो साहित्यिक ग्रंथ है खालिक बगारी, खालिकबारी, पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने और गज़ल। और इनके इतिहास ग्रंथ हैं तारीख अलाही और तुगलकनामा। तो ये जो दो हैं दोस्तों, कई बार हो सकता है कि आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि कौन सा जो है इतिहास ग्रंथ है, तो हमारा उत्तर क्या होगा कि तारीख अलाई और तुगलकनामा। तो ये हैं दोस्तों, कई बार पूछ लिया जाता है थोड़ा सा कंफ्यूजन पैदा करने के लिए कि इतिहास ग्रंथ और साहित्य, साहित्यिक ग्रंथ, इनमें हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए कि इनके कौन से ग्रंथ हैं। क्लियर है दोस्तों? तो इन सब की भाषा क्या थी, इन्होंने हिंदी, जो हिंदवी ये कहते थे, हिंदी को क्या कहते थे, ये हिंदवी कहते थे। उस चीज़, उस ज़माने की जो हिंदी हुआ करती थी उसको इन्होंने क्या नाम दिया, हिंदवी नाम दिया। तो ये समस्त रचनाएं आपको किस में मिलेंगी, इसी भाषा में मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं हम कि इनकी जो हिंदी थी अमीर खुसरो की, उसकी विशेषताएं क्या क्या हैं। सबसे पहले देखिए आधुनिक खड़ी बोली से मिलती जुलती। तो दोस्तों जो इनकी हिंदी थी वो इनकी उसकी सबसे प्रमुख विशेषता ये थी कि वो आधुनिक जो हिंदी थी उससे काफ़ी मिलती जुलती जो इनकी भाषा थी वो थी। वो देखिए वो हमें कहाँ से पता चलता है, आप लोगों ने, सब लोगों ने एक चीज़ सुनी होगी जो ये कहते थे कि जो इनकी प्रमुख पहेली मानी जाती है कौन सी, देखिए, एक थाल मोती से भरा सबके सिर पर औंधा धरा, चारों ओर वह थाल फिरे मोती उससे एक ना गिरे। तो देखिए यहाँ पर हमें ऐसा लगता है कि आज की ही है, आज की ही भाषा एक तरीके से। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि इनकी जो भाषा है वो कैसी है, कैसी थी, वो आधुनिक खड़ी बोली जो हमारी हिंदी है अभी उससे काफ़ी मिलती जुलती थी। हालांकि इन्होंने उसको नाम दिया था हिंदवी। ठीक है दोस्तों, अगला है देखिए कि भारतीय आर्य भाषाओं की ध्वनियों का प्रयोग। तो इनकी भाषा की दूसरी विशेषता मानी जाती है कि जो भाषा, भा-, आर्य भाषाओं, भारतीय आर्य भाषाओं की जो ध्वनियां हैं उनका ही इन्होंने क्या किया है, अपने काव्य में प्रयोग किया है। और नेक्स्ट है देखिए या और नी प्रत्यय का प्रयोग। तो दोस्तों ये क्या करते हैं कि जो प्रत्यय थे उनमें से इन्होंने किन किन चीज़ों का प्रयोग किया, किन किन प्रत्ययों का प्रयोग किया है या और नहीं। तो प्रत्यय होते हैं दोस्तों जैसे ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़कर क्या कर देते हैं, उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। ठीक है, जैसे देखिए ढोलक है तो उसमें ये ई प्रत्यय लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, ढोलकी हो जाएगा। ठीक है, जैसे नी प्रत्यय है कहाँ पर है, मेहतर है तो मेहतरानी हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये नी प्रत्यय का प्रयोग करते थे। ये इनकी हिंदी की एक विशेषता मानी जाती है। अपने मोही, तोही, वाको इत्यादि सर्वनाम का ये क्या करते थे, प्रयोग करते थे। तो संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयुक्त होते हैं उनको क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। तो इनके जो सर्वनाम थे देखिए दोस्तों वो क्या थे, अपने, मोही, तोही, वाको, ये ये इनके थे। ठीक है, तो कारक युक्त व कारक रहित शब्दों का ये प्रयोग करते थे। जो कारक हैं दोस्तों, तो ये देखिए किन कारकों का प्रयोग था इनका। ठीक है, जैसे ये लिखते थे ने, को, को, ये इनके कारक थे। जैसे देखिए नार ने, पी को, मो को, मुंह से, ठीक है, घर माँ, माँ। ठीक है, तो इस तरीके के ये जो है क्या करते थे, जो कारक युक्त शब्दों का प्रयोग करते थे। लेकिन इसके अलावा ये कारक रहित शब्दों का प्रयोग भी करते थे, जैसे नार खड़ी, आंखों, दीठा, घर जावे। तो इस तरीके के जो शब्द हैं वो क्या है, वो कारक युक्त, मतलब जिनमें कारकों का ये प्रयोग नहीं करते थे। ठीक है, तो जो हिंदी में कारक कितने हैं, आठ कारक हैं। तो ये है दोस्तों इनकी कुछ विशेषताएं। और इनके बारे में जो कब जो शुक्ल जी हैं देखिए वो क्या कहते हैं इनकी भाषा के बारे में। ये कहते हैं कि कबीर की अपेक्षा खुसरो का ध्यान बोलचाल की भाषा की ओर अधिक था, उसी प्रकार जैसे अंग्रेजों का ध्यान बोलचाल की भाषा की ओर अधिक रहता है। तो देखिए दोस्तों कई बार एग्जाम में ये पंक्तियां पूछ ली जाती हैं कि ये किसकी हैं। ठीक है, तो ये है शुक्ल जी की पंक्तियां, किसके संबंध में कही गई हैं, अमीर खुसरो की भाषा के संदर्भ में। क्लियर है दोस्तों, तो ये भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो आपने इसको भी अच्छे से देख लेना है। अगला है दोस्तों कि खुसरो की जो खड़ी बोली में रचित पहेलियां हैं उनको हम देख लेते हैं कि खड़ी बोली हिंदी में इनकी जो रचित पहेलियां थी वो कौन-कौन सी हैं। हालांकि आपको बहुत सारी किताबों में मिल जाएंगी, अगर आप नेट में सर्च करेंगे तो वहाँ पर भी आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी। तो देखिए एक थाल मो-, एक थाल मोती से भरा सबके सिर पर औंधा धरा, ये मैंने पहले भी आपको बता दिया। चारों ओर वह थाल फिरे मोती उससे एक ना गिरे। तो कहने का मतलब क्या है कि इनकी पहेली है और इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ है आकाश। अर्थ ते इसका बूझेगा, मुंह देखो तो सूझेगा। तो देखिए ये इनकी एक और पहेली है, इसमें ये कहते हैं किसके लिए, आईने के लिए। ठीक है, बाला था सबको भाया, बड़ा हुआ कुछ काम ना आया। खुसरो कह दिया उसका नाव, अर्थ करो नहीं छोड़ो गांव। तो देखिए इसके, इसका क्या अर्थ है, बाला था सबको भाया, बड़ा हुआ कुछ काम ना आया। तो इसका मतलब है खुसरो कह दिया, तो दिया है उसका नाम, कि जब वो दिया बाला था, बाला का मतलब है जल रहा था, सबको भाया, उस वक्त सबको क्या था, आनंद आ रहा था। बड़ा हुआ कुछ काम ना आया, बड़ा हुआ का मतलब है कि जब वो बुझ गया तो किसी के काम नहीं आया। तो इसलिए खुसरो ने क्या बोला कि मैंने उसका नाम बता दिया है ना, अर्थ करो नहीं छोड़ो गांव। अगर अर्थ बता दो नहीं तो गांव छोड़ दो। तो यहाँ पर खुसरो कह दिया, तो इसी में इसका आंसर छुपा है, दिया। क्लियर है दोस्तों? तो ये थी इनकी कुछ पहेलियां। अब इनकी मुख प्रचलित काव्य भाषा, मुख प्रचलित का मतलब है कि ये बोलने पर ज़्यादा विश्वास रखते थे, तभी तो कहते हैं कि शेर पढ़ना ही नहीं पसंद था, ना कि लिखना। ठीक है, तो ये सबसे पहले देखिए इनकी जो ये लाइन आप पढ़ रहे होंगे, उज्जवल बरन अधीन तन, तो ये कहा जाता है कि ये इनका गीत भी है और क्या है, और ये पहेली में भी आती है। उज्जवल बरन अधीन तन, एक चित दो ध्यान, देखत में तो साधु है निपट पाप की खान। तो इसका अर्थ है दोस्तों बगुला। ठीक है, उज्जवल बरन का मतलब सफेद पोश, एक तरीके से सफेद होता है वो, अधीन तन, ठीक है, अधीन तन का मतलब है बिल्कुल दुबला पतला शरीर, एक चित दो ध्यान, ठीक है, भले ही उसका शरीर एक जगह है लेकिन उसका ध्यान कहीं और है। ठीक है, मछली को खाने का, खाने की ओर ध्यान है। देखत में तो साधु है निपट पाप की खान, देखने में तो साधु सज्जन लगता है लेकिन है क्या वो पाप की खान है। तो यहाँ पर इसका भावार्थ यह है कि संसार में भी ऐसे पुरुष हैं जो हैं तो सफ़ेद पोश, ठीक है, लेकिन सज्जन बने फिरते हैं, लेकिन हमेशा दूसरों के अहित की बात सोचते रहते हैं। तो देखिए दो चीज़ें इन्होंने एक तरीके से व्यंग्य उस पर भी कह दिया। गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रेन भाई चौंदेस। ये मैंने पहले भी कह दिया आपको दोस्तों कि जब क्या हुआ था, उनकी मृत्यु हुई तब गई थी। अगली जो पंक्ति है दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, एग्जाम में कई बार इनको पूछ लिया जाता है कि मेरा जोबना नवेलरा भयो है गुलाल, कैसे गर्दीनी कसमोरी माल। तो ये भी एग्जाम में कई बार पूछी जाती है कि ये पंक्ति किसकी है, मिलान वाले प्रश्न में भी पूछ लिया जाता है, तो हमें याद होना चाहिए कि ये किसकी, अमीर खुसरो की है। तो अंत में फिर से वही है जे हाल मिस्की, तो ये उर्दू और हिंदी का जो पहले गज़ल कही जाती है दोस्तों, आप गुलाम अली साहब को सुनेंगे तो कभी उन्होंने इस गज़ल को गाया है, तो आप इसको भी ज़रूर सुन सकते हैं। तो ये था दोस्तों अमीर खुसरो के बारे में। अब चलते चलते एक नज़र में खुसरो को फिर से देख लेते हैं कि अमीर खुसरो कौन थे। तो इनका जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में एटा ज़िले में हुआ और वास्तविक नाम अबुल हसन यामुनीदीन और गुरु का नाम क्या था इनके, निज़ामुद्दीन औलिया। उपनाम इनका खुसरो था और मृत्यु कब हुई, तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में। और सर्वप्रथम अपनी भाषा को इन्होंने क्या कहा, हिंदवी कहा, और तूतीय हिंद की उपाधि इन्होंने स्वयं ही खुद को दी थी। खड़ी बोली के आदि कवि ये कहे जाते हैं। ईश्वरी प्रसाद इन्हें कवियों का राजकुमार कहते हैं। ठीक है दोस्तों, बलबन के पोते कैकुबाद ने इन्हें मुल्क शुअरा राष्ट्रकवि की उपाधि दी थी। तो ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण है कि इनको मुल्क शुअरा की उपाधि किसने दी थी, कैकुबाद ने दी थी। तो ये था दोस्तों अमीर खुसरो के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना न भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।